Hello children, welcome back you all. आज हम फिर आ गए हैं कक्षा छः नई दीप मणिका के साथ लेसन नंबर फोर्टीन संबोधन, जो आज हम आपको बताएँगे कि लेसन नंबर फोर्टीन संबोधनम में क्या होता है। अभी तक मैंने आपको सारी विभक्तियाँ और कारक के बारे में बताया है, तो आज हम पढ़ेंगे संबोधनम, जो कि हमारा लास्ट वाली विभक्ति है, यानी कि हम इसको लास्ट वाली विभक्ति तो कह रहे हैं, लेकिन यहाँ पे हम ये बता दें कि संबोधन के लिए जब हम किसी को संबोधित करते हैं तो वहाँ पे प्रथमा विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। और इसका चिन्ह क्या होता है? हे, अरे, भो। तो हमें ये ध्यान रखना है। और जब हमें ये चिन्ह बोलना है तो हमें एक्सक्लामेटरी यानी कि विस्मयादि बोधक चिन्ह लगाना जरूरी है। तो आप आप सभी ध्यान रखेंगे कि किसी को भी बुलाते समय संबोधन के रूप का प्रयोग होता है। और संबोधन में कौन सी विभक्ति बताइए? प्रथमा विभक्ति। अगर कोई स्त्रीलिंग है और इकारांत है या ईकारांत है तो उसमें इकारांत यानी कि छोटी ई की मात्रा का प्रयोग होगा। अभी देखते हैं यहाँ पर तो है या नहीं, या फिर कोई जैसे कि लता नाम है तो लते हो जाएगा, ठीक है। ये आपको बस ध्यान रखना है थोड़ा सा बुलाते समय, ठीक है। तो आइए पढ़ते हैं। चिन्ह है हे, अरे, भो। किसी को बुलाते समय संबोधन के रूप का प्रयोग होता है, जैसे कि हे बालक, हे बालक त्वं कुत्र गच्छसि, तुम कहाँ जा रहे हो, या फिर तुम कहाँ जाते हो, ठीक है। आप जाते हो लिखो या जा रहे हो, यहाँ पर सेम थिंग है। वार्तालाप है, वार्तालाप पढ़ते हैं, बातचीत, किसकी बातचीत हो रही है आज हम उसके बारे में पढ़ेंगे। वरुण है, हे अरुण। अच्छा, एक बात का और ध्यान रखना, जब आप इस वरुण को हिंदी में लिखोगे तो आपने विसर्ग नहीं लगाने, ठीक है। ये संस्कृत में दे रखा है इसीलिए यहाँ पे विसर्ग पुट किए हुए हैं। जब आप इसकी हिंदी लिखोगे तो आप लिखोगे वरुण बिना विसर्ग के डैश, हे अरुण त्वम किम करोषि, तुम क्या कर रहे हो। अरुण है, अरुण, हे वरुण अहम भोजनम खादामि, मैं खाना खा रहा हूँ या मैं भोजन खा रहा हूँ, ठीक है। वरुण है, अरुण अहम तो विद्यालयम गच्छामि, मैं तो विद्यालय जा रहा हूँ। फिर से सुनेंगे, अरुण मैं तो विद्यालय जा रहा हूँ। अरुण है, वरुण तिष्ठ, वरुण ठहरो, अहम अपि आगच्छामि, मैं भी आ रहा हूँ। अब ये गच्छामि का विलोम शब्द भी हो गया, वो जा रहा है, वो कह रहा है मैं जा रहा हूँ और वो कह रहा है मैं भी आ रहा हूँ, तो जाने के लिए गच्छामि और मैं भी आ रहा हूँ आगच्छामि, ठीक है।
तौ विद्यालयम गच्छतः, वे दोनों विद्यालय जाते हैं। अब आपने ध्यान दिया होगा तौ के साथ द्विवचन की क्रिया गम धातु में, और गम धातु के साथ जो विद्यालयम का प्रयोग हुआ है वो द्वितीय विभक्ति एक वचन का हुआ है। अभी शायद आपको इतना क्लियर नहीं हो पाएगा क्योंकि सेवेंथ में आएँगे तो सुनते रहेंगे तो आपको बहुत जल्दी क्लियर हो जाएगा। मैं तो वैसे बार बार बताती हूँ कि गम धातु के साथ द्वितीय विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। आचार्य भो छात्र, हे छात्रों, अब बहुत सारे छात्र आ गए, आचार्य तो एक ही है। भो छात्र, हे छात्रों, चित्रे यूयम किम पश्यत, चित्र में सप्तमी विभक्ति आ गई, चित्र, चित्र में तुम सबने क्या देखा। अब यूयम आ गया तो यूयम के साथ पश्यत। वरुण है श्रीमन, हे श्रीमान जी, चित्रे राम लक्ष्मणौ वनम गच्छतः। चित्र में राम और लक्ष्मण, अब हालाँकि यहाँ पे नहीं दे रखा अच्छा, तो भी हम लिख सकते हैं राम और लक्ष्मण वन जा रहे हैं। आचार्य भो अरुण, हे अरुण, किम त्वं जानासि, क्या तुम जानते हो, तौ किमर्थम वनम गच्छत, वे दोनों किस लिए वन जा रहे हैं। अरुण है आचार्य अहम ना जानामि, हे आचार्य मैं नहीं जानता। आचार्य दीपे किम त्वं जानसी, दीपा, अब देखो यहाँ पे दीपा नाम आ गया और दीपा नाम को संबोधित करने के लिए क्या बोला, दीपे। अगर यहाँ पे लता होता तो लते बोलते, और और भी कोई नाम ले सकते हैं, जैसे गीता होता तो गीते बोलते हैं ना। तो दीपे किम त्वं जानसी, दीपा क्या तुम जानती हो। दीपा आम गुरुवर, जी गुरुवर, हम हम बहुत रिस्पेक्ट करके ही बोलते हैं ना, यूँ तो नहीं हाँ हम आचार्य के आगे या अपने गुरुओं के आगे हाँ तो नहीं बोलते ना, हाँ जी बोल सकते हैं या फिर जी गुरु जी। नृपस्य दशरथस्य आदेशेन तौ वनम गच्छतः, राजा के, राजा दशरथ के आदेश से वे दोनों वन जा रहे हैं। अब यहाँ पे आ गया ना आदेशेन, आदेश से। आचार्य भो शुभ्रे, हे शुभ्रा, चित्रे सा महिला का अस्ति, चित्र में वह महिला कौन है। शुभ्रा गुरुदेव, अब जब शुभ्रा कह रही है तो यहाँ पे शुभ्रे नहीं आएगा, जब किसी को संबोधित कर रहे हैं तभी वहां पे शुभ्रे आएगा, इस बात का ध्यान रखना। अब यहाँ पे शुभ्रा, दीपा ये स्त्रीलिंग शब्द है, इसलिए यहाँ पे कोई विसर्ग पुट नहीं किए हुए, लेकिन आचार्य, अरुण, वरुण ये जितने भी हैं ये सारे हमारे विसर्ग पुट किए हुए हैं, पुल्लिंग शब्द हो गया। और अगर हम पुल्लिंग शब्द का संबोधन लिखेंगे तो वहां पर हमारा कोई विसर्ग नहीं आएगा, जैसा कि दे रखा था हे बालक, हे बालक में कोई विसर्ग नहीं है, संबोधन में ध्यान रखेंगे, ठीक है। बाकी द्विवचन और बहुवचन हमारी सेम होती है।
आचार्य सॉरी शुभ्रा, गुरुदेव, गुरुजी, सा तु रामस्य पत्नी सीता अस्ति। गुरुजी, वह तो राम की पत्नी सीता है। आचार्य, भो बालः, हे बालकों, राम लक्ष्मण सीता च भारतस्य जनानाम आदर्शः सन्ति। राम, लक्ष्मण और सीता भारत के लोगों के आदर्श हैं, यानी कि हम सभी के वो आदर्श हैं, ठीक है ना, हम सभी के लिए वो श्रेष्ठ हैं और आदर्श हैं। अतः वयम तान नमामः पूज्यामः च, इसीलिए हम सभी उनको नमस्कार करते हैं और पूजा करते हैं। इसका विशेष क्या है कि हम पुल्लिंग, स्त्रीलिंग और नपुंसकलिंग शब्दों का प्रयोग सभी कारकों अथवा विभक्तियों में कर चुके हैं। यस चिल्ड्रन, अब आपको सभी विभक्तियां आ चुकी हैं, प्रथमा, द्वितीय, तृतीय, चतुर्थी, पंचमी, षष्ठी, सप्तमी, तो आपको शब्द रूप याद करना भी बहुत इजी हो जाएगा, ठीक है। तो आज मैंने आपको ये चैप्टर पढ़ाया है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करना ना भूलिए, एक लाइक तो बनता ही है, इसके तो कोई चार्ज नहीं है, ठीक है। और अगर आपको बहुत अच्छी लगे और आपके फ्रेंड्स को भी अगर इसकी नीड है तो उनके साथ शेयर करिए और अच्छे अच्छे कमेंट्स लिखना मत भूलिए, क्योंकि आपका एक अच्छा सा कमेंट हमें मोटिवेट करता है। Okay children, take care, bye bye.